Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं और क्वेश्चन नंबर सिक्स है find three rational numbers between two by three and three by four. Okay, तो तीन rational number find करने हैं टू बाई थ्री और थ्री बाई फोर में। तो पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पर ड्रा कर लेंगे एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन और ये है रियल लाइन और हम कहीं पर ले लेते हैं जीरो और इसके कहीं पर आगे ही होगा टू बाई थ्री और थ्री बाई फोर, लेकिन कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है तो हम चेक कर लेते हैं थोड़ा यहाँ पे। तो ये फोर टू जा ट्वेल्व हो जाएगा, थ्री फोर जा फोर, फोर टू जा एट हो जाएगा और ये फोर थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। ओके, थ्री बाई फोर जो है बड़ा है तो टू बाई थ्री पहले होगा। ओके, तो यहाँ पर जो है पहले ले लेते हैं टू बाई थ्री और बाद में यहाँ पर ले लेते हैं थ्री बाई फोर। तो इन्हीं के बीच में निकालना है। ओके, आपको निकालना है तीन Rational numbers. तो पहला निकालने के लिए हम लगाएंगे एक ही मेथड, वही डिवीजन वाला मेथड, दो से टू से, और यहाँ बीचों बीच वाला जो पहला Rational number है वो निकल जाएगा यदि हम दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड करें तो। तो पहला निकालेंगे फर्स्ट वन। ओके, तो टू बाई थ्री को ऐड कर दीजिए थ्री बाई फोर में और पूरे को डिवाइड कर दीजिए टू से, तो ये आ जाएगा पहला Rational number. तो यहाँ पे हम ले लेंगे एलसीएम ट्वेल्व, थ्री से डिवाइड करेंगे फोर हो जाएगा, फोर टू जा एट प्लस यहाँ पे आ जाएगा नाइन, तो हो जाएगा सेवनटीन अपान ट्वेल्व। अच्छा ये होल अपान टू था, सेवनटीन अपान ये हो जाएगा ट्वेल्व होल अपान टू और टू अपान वन। ओके, अब यहाँ पर देखिए सॉल्व करने के लिए हम डिनोमिनेटर सबसे जो नीचे रहता है उसको सबसे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करते हैं और इसको हम रखते हैं न्यूमरेटर में, तो ये हो जाएगा सेवनटीन अपान और बीच बीच वाले को मल्टीप्लाई करके डिनोमिनेटर में, तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर। तो ये जो सेवनटीन अपान ट्वेंटी फोर आया ये टू बाई थ्री और थ्री बाई फोर के जस्ट बीचों बीच वाला नंबर है, मतलब कि सेवनटीन अपान ट्वेंटी फोर हम यहाँ लिख सकते हैं, यही जो नंबर है वो है। अब हमें दो और निकालने हैं, तो टू बाई थ्री और सेवनटीन अपान ट्वेंटी फोर के बीच वाला नंबर निकाल लीजिए जो कि यहाँ पे लाई करेगा, और ठीक इसी मेथड से दोनों को ऐड कर दीजिए। तो सेकेंड क्या करेंगे, two by three plus plus क्या सेवनटीन अपान ट्वेंटी फोर और इसको डिवाइड कर देंगे होल अपान टू, तो हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पर ले लेंगे एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी फोर, थ्री से डिवाइड करेंगे एट आएगा, एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे वन आएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे सेवनटीन में सेवनटीन ही रह जाएगा और whole upon two upon one है। और यहाँ पर सिक्सटीन और सेवनटीन को ऐड करिए थर्टी थ्री आएगा, थर्टी थ्री अपान ये हो जाएगा twenty four whole upon two upon one. अच्छा यहाँ पर अब देखिए मल्टीप्लाई करने के लिए इसमें मल्टीप्लाई करते हैं, वन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी थ्री में और उसको रखेंगे न्यूमरेटर में, जो कि मिल जाएगा थर्टी थ्री अपान, और ट्वेंटी फोर में मल्टीप्लाई करेंगे टू से और ये हो जाएगा फोर्टी एट। तो मेरे ख्याल से तीन से कटेगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स, थ्री वन जा थ्री और थ्री नाइन जा, सॉरी थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, मीन्स ये आ गया इलेवन अपान सिक्सटीन। और देखिए इलेवन अपान सिक्सटीन जो है जस्ट यही है, इलेवन अपान ये है आपका सिक्सटीन। अब जो है एक और निकालना है तो सेवनटीन अपान ट्वेंटी फोर और थ्री बाई ट्वेंटी फोर के बीच वाला निकालेंगे, मतलब ये यहाँ पे वाला। ओके, तो इसको निकालने के लिए हम तीसरा निकाल लेते हैं यहाँ पर, थर्ड वन क्या करेंगे, सेवनटीन अपान ट्वेंटी फोर में ऐड करेंगे थ्री बाई फोर और इसको डिवाइड कर लेंगे टू से, तो ये हमारा जो आएगा यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा ट्वेंटी फोर, डिवाइड करेंगे ये आएगा सेवनटीन प्लस फोर सिक्स जा सिक्स थ्री जा एट्टीन हो जाएगा, whole upon two upon one. तो यहाँ पर सेवनटीन और एटीन को ऐड करेंगे थर्टी फाइव आएगा होल अपान, और यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे फोर्टी एट आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ कैंसिल नहीं होगा, thirty five upon forty eight ये आ जाएगा third one, thirty five upon forty eight ये हो जाएगा thirty five upon forty eight. तो इस तरीके से हम तीन Rational Number निकाल लिए इक्विडिस्टेंट तरीके से। ओके, ये निकाला हमने पहला, दूसरा, ये तीसरा। तो खैर यहाँ पर समझने वाली बात यह है, यदि क्वेश्चन ऐसा भी पूछेगा ना तब भी निकाल सकते हैं आप। पूछेगा कि टू बाई थ्री और थ्री बाई फोर के बीच में इक्विडिस्टेंट थ्री Rational Number निकालिए, तो यही वाला मेथड अपनाएंगे, मतलब कि टू से डिवाइड करने वाला मेथड ही अपनाएंगे। ओके, तो देखिए यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है और ये जो डिस्टेंस है और ये डिस्टेंस है और ये डिस्टेंस है, एकदम चारों के चारों डिस्टेंसेस जो हैं इक्वल हैं, मतलब इक्विडिस्टेंटली प्लेस्ड हैं। Okay, thank you for watching.